हाँ जे नमस्ते जी सभी को कैमरा अपना ओन कर लिए सभी आवाज आ रही है मेरी हाँ अपना कैमरा सभी ओन कर लिजी अभी अपना हाँ प्रणाम नमस्ते सभी को नमस्ते चलो बताओ जरा आप भ्यास कैसे चल रहा है आपका एक अप्ता हो गया हमारे को कारेकरम शुरू किये हुए सज्जनलाल जी, प्रणाम एक बर सब को एंट्री दे दूँ मैं फिर करते हैं बाक्चित थोड़ी शुरू अभी भी थोड़ा हो रहा है आना जाना हाँ चलीए बताइए आपका अब्यास कैसे चल रहा है केशब जी आपका कैमरा ओम कर ली जी है आप सभी फिर मैं भी अपना कैमरा ओफ कर लूँगा फिर ओडियो ओडियो से ही काम चलाएंगे फिर वो ठीक रहेगा ना चलिए शुरू करते हैं कहां से पूर्णम जी नमस्ते निरू जी नमस्ते केशब जी बताइए कैसे हैं आप प्रणम जी नमस्ते के लिए बहुत बहुत बढ़ारी ना इस बिग्यांग को शिखने के लिए बहुत उतसाहित हूं बहुत जगा दुना इंडिया में मैंने बहुत बढ़ बिजयो देखी केशब जी ने एक बात बोली थी मुझे गुरुजी कोर्स कितने दिन का होगा ये मैंने बोला दो तीन महिने चलेगा क्योंकि मुझे भी फिक्स नहीं था कि मैं कितना लंबा इसको करूंगा तो मैंने दो तीन महिने का टाइम बोलाई तो इन्होंने का कि गुरुजी दो तीन महिने में कैसे होगा एक प्राणयाम सीखने में तो छे महिने लगते हैं अब ये बात तो बिल्कुल सचा है कि एक एक प्राणयाम क्या एक एक आसन सीखने में कभी-कभी छे-छे महिने लगते हैं सूर्य नमस्कार शीखने में छे मेने लगते हैं लेकिन मैं भी आपको कब तक पगड़ के बैठा रहा हूं बताओ लेकिन एक बात ओर है कि मैं आपको असानी से जाने नहीं दूँगा ये एक भलेई कोर्स खतम हो जाएगा ना तब भी कि हम कुछ दिन ऐसे रखेंगे जब हम दुबारा मिलेंगे और कुछ साधना पर चर्चा करेंगे और बात्चीत करेंगे तो आपकी प्रोग्रेस का थोड़ा मैं मौयन करूंगा कि कितनी प्रोग्रेस आप कर रहे हो क्या चल रहा है ऐसा नहीं है कि बिल्कुल तब भी बिल्कुल ही छोड़ दूँगा आपको तो इसकी चिंता ना करो आप आसमा जी बोलिये जरा कैसी चल रही है प्रैक्टिस आपकी मैं बिल्कुल ठीक है जी बिल्कुल ठीक है जी इसकी चिंता है कि मुझे खुष्षी एक और स्वाइन करने की तो मैं पाकिस्तान लाहोर से हूं लेकिन आप कैनिडा में रहती हैं और काफे सारी वीडियो देखें कि आपकी वीडियो शब चीड़ लगने हैं और उसमारे क्लीनिंग शरीर की दो तरह से होती है प्राणयाम जो है दृष्षय रूप में और अदृष्षय रूप में शरीर की शुद्धी करता है एक तो जो म्यूकस आपको पता लग रहा है म्यूकस निकलता है या मैसूस होता होगा उपर नीचे होना दूसरा जो मेंटल टीटोक् स्ट्रेस का निकल जाना या रिलेक्स हो जाना वो भो भी आपको हो रहा है शायद अभी दृष्षय रूप में विजिवली आप उसको नहीं महसूस कर पा रहे होगे लेकिन उसका इफेक्ट आएगा जब आप देखना लगबग दो तीन सब्ता और रुख जाओ तब उसको आप प्रभाव को देख पाओगे और यह जो प्रैक्टिस है ना यह मैंने आपको पहले दिन ही बोला था कि इसमें बहुत सारा धेरिय रखना पड़ेगा आपको पेशंस रखने पड़ेंगे आप ऐसे मत सोचो ऐसे मत बोलना कि जल्दी-जल्दी कुछ हो जाए फटा- से होगा इसको करेंगे और कोई बताओ आपको कुछ प्रोलम आ रही हो तो कुछ आपको डॉट हो तो आपने जो वीडियों में बिजवाई थी सवार वन और टू की जिसमें आपने बतायते है कानों को विस तरह खोलने वो वीडियो बहुत हेलफ़ हैं हां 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 उस पर ज्यादा से ज्यादा टाइम स्पेंड करो सबसे वड़ी बात ही है कि उसको बार बार देखो टाइम कोई मुश्किल बात नहीं है उसमें कोई भी ऐसे नहीं कि मैंने आपको कुछ एक्सरसाइज बताई हो कटिंची बहुत आसान चीज़ें बताई हैं उसमें तो आप उसको जी बॉलिए इंट्रस्टिंग बात यह है कि आपने बताया था कि क्लीनिंग काना की कि आप नमक वा नमक वाला सब को यह जाननी जरूरी है बात नमक वाला पानी लगबग लगबग एक दवाई की जैसे ही समझो उसको अगर कोई समंदर के पास रहता हो ना जैसे आप में से कोई नहीं रहता होगा आप सब नोर्थ इंडिया से हो तो समंदर के पास नहीं रहता होगा आप में से कोई श्वास छोड़ोगे तो आपको वही लाब होगा एक ये भी विदी है समुद्र के किनारे बैठके अब भ्यास करने की इसलिए तो हमारे शास्त्रों में कहा है कि ऐसी जगे बैठो जहां जल का स्रोत हो कोई नदी तलाब हो ताकि वो जल के जो तत्व है ना जो लवन जो मिनर लोगा बैठने से फिर आपका वायू तत्व स्ट्रोंग हो जाएगा प्रिथवी तत्व आपका स्ट्रोंग हो जाएगा और प्रानयाम को जो आपको लाब मिल रहा है वो तो लाब मिले गई आपको चलिए आदित्य जी कहां है जी बोला हुला है इस सवार है अगर अगर हिए घर के पास नहीं है पनी तो आपकी रस्वाइव नमक नहीं उससे बात बनागी नहीं चलिए संजे विश्व कर्मा जी कैसे हैं वारा नसी से हर हर महादेव माइक ओन कर लीजी अपना अनि रही है वाज बाई को उन करना पड़ेगा आपको हाँ जी अब आ रही है बोलिये कैसे हैं आप अच्छे है बोट बोट जन्यवाद दर रही है सर में वारांची दिन्हों और सर्व मैं भी बोट वीजो देखा तब जायके पता चला मैं काफी लोगों को चेक किया लेकि तोन ही नहीं आ रहा था लेकिए आप अंसानी से बता रहे हैं तो मुझे लगा कि हमें बाई जोइन करें क्योंकि इसकी जानकर इसम थी नहीं सा रहा है क्या करना कैसे करना कहां से करना है हां उसमें भी करेंगे दिरी-दिरी मैंने बोला ना एक तो स्वास्थे जो है हमारा फिजिकल हेल्थ और एक मेंटल हेल्थ इस पर तो सब के लिए काम करना है और दूसरा आर्थिक रूप से भी किसी को तंग नहीं रहने दूंगा ये भी मैं आपको प्रोमिस करता हूँ ऐ कैसे समझ लो आप क्योंकि ये बहुत आसन चीज़ी आ ये बहुत आसान बाते हैं ये अब इसके बाद इसी ग्रूप में से देखो आप लगबक 50-55 के क्रीब लोग हो इसी ग्रूप में से लगबक 10 लोग मैं ऐसे चृत लोगँगा आपके बिना कहें बिना किसी को बताए म जो सिर्फ और सिर्फ ध्यान और meditation के purpose से यहां पे आए हैं देखो आप में से भूत सारी category बनती जाएगी अब तो जो सिर्फ health के लिए यहां पे आय हुए हैं तो उनको अलग कर लूँगा जो ध्यान के लिए meditation के लिए बैठे हैं उनको अलग कर लूँगा अभी तीन दिन पहले केरला से जो एक South India में state है केरला से मुझे किसी ने message किया तो उनकी उमर है 59 और वो बहुत अच्छे जोतिश है इतने बड़े वो जोतिश है आप सब तो पैर पकड़ लोगे उनके गुरू बना लोगे पहली बार में मिलते ही लेकिन उन्होंने मुझे ऐसी प्रॉलम बताई अपनी बोले 36 साल से मैं साधना कर रहा हूं 36 से लेकिन मैंने उसको समझा मैंने का एक दो गलतियां आप कर रहे हो बोले बस आपको मैं जो है अगला जो अक्तूबर में जो कोर्स का सेशन शूरी होना है उसमें बोले मैं आप चाय कितने भी अभ्यास कर लो, चाय कितने भी आपने पढ़ाई करी हो, किसी भी शास्तर को पढ़ा हो, लेकिन वो कही नहीं कहीं कमी जो है जैसे आख में चोटा सा कंकर आ जाये, आपके सामने हमाले परवत है आप उसको भी नहीं देख पाओगे, अगर आप थोड़ उससे बड़ा होगा, लेकिन ऐसा होता नहीं है, वो छोटे से कंकर में भी इतनी शक्ति होती है कि हिमाले का विव आपका वो ब्लोक कर सकता है, तो साधना में, मेडिटेशन में कुछ प्रोल्लम कभी-कभी छोटी-छोटी गलतियां ऐसी हो जाती है, जिसकी वज़े से काम को किया है, तो कभी मौका मिलेगा जब हम इन-पर्सन जो है एक शिविर लगाएंगे भारत में कहीं पी, तब मैं कोशिच करूँगा आपको उन से मिलवाने की, जी बताईए कोई और समस्य हो आपकी तो, पर समत्या रिकावे पर सुरू कर रहा है कि आप जो बताएं हो अप कहा हो, नमस्ते, पर्णाम, कैसे हो आप लखनौ से हो आप, यह ऑपको यह आपको मेरे यहां पर जाघουν, कर लो इसको, ऐसे मेरे विर वहांचे जाना साइड में पिन समिलियर नहीं हूँ इस Google से लेकिन आगे तो आगे अब इसमें कोई बात नहीं है पता नहीं बता आपके आवाज आ रही है आप थोड़ा आगे पीछे इसको घुमाओगे तो दिख जाएगा लेकिन मैं तो दिखना ही चाहिए हूं सबको वैसे है ना चलो अब करता हूं अब अब दिख गया मैं अब आ गया हम सब लोग देख पा रहे है मुझे कर नहीं देख पा रहे हैं पार्टिक पर नहीं देख पा रहे हैं चलो कोई बात नहीं हाँ ठागा हाँ प्रणाम अचा लखनाव सें हो अप है अच्छा मह गय था लखनाव से को उजड़ते हूए राम जी की दर्शन करने अभी जनुरी में छ λέशना हाँ एक शिकायत भी लखनाव से मेरेको लखनाव में अथ्षी चाहया नहीं मिली हमें कहीं अगली बार ठिकाना मैंने डूण ली अगली बार के लिए चाहेगा चलिए बताईए आपका अभ्यास कैसे चल रहा है अभी क्यों नहीं कर पारे क्या समस्या रही है यह बताया था कि समको स्वाट चेंज करना है तो शुबा तो स्कूल से ले जाते हैं शाम को शार बजाते हैं तो वहां चीज़े हो नहीं पाती हैं तो उसको लेट के करना है तो घर आके बेर करते हैं तो आदे घंटे एग घंटे में तो स्वाट तो तुरंट चेंट हो जाता करते हैं तो लेकिन हमको लगता है कि हमें इसमें और देना चाहिए वो पॉसिबिल नहीं हो पा रहा है तो हम दुझे सटेस्क्षन नहीं हो पाता है एक आसान तरीका बताता हूं मैं आपको और समय देने का इसमें टाइम निकान लेगा जो कि मैंने किया है लगबग लगबग जब जब मैं 15-16 साल का साथ अब से शुरू किया है मैंने यह सुबह सुबह जल्दी उठना शुरू कर दो बस टाइम मिल जाएगा आपको वो टाइ असली साथना का चैलंज तो यह है कि आप दुनिया के काम भी करते रहो और अपनी साथना भी करते रहो अब हम सब को छोड़ के जंगल में नहीं जा सकते ना कहीं पर और जंगल में जाने की तो बात छोड़ो, आप तो कम्पूटर के मुबाइल के सामने बैठे हुए हो, आपको तो घर से निकलने कभी नहीं है, साधन, तो हम तो इतने कठिन, मैं तो इसको कठिन साधना मानता हूँ, इतनी कठिन हालात में हमने फिर भी साधना करने को जूज क उसको सिलेक्ट किया तो हमाल ये जरूर पूर्व जन्म के संसकार हैं आपके और मेरे भी के मैं आपसे जुड़ पाया नहीं तो देखो आप अपने आसफास गर्दन घुमाऊ जारा आपके कितने रिस्तिदार कितने दोस्त कितने जानने वाले हैं किसी को कोई पर्वा नहीं उन बातों के जिनकी आप पर्वा कर रहे हों तो ये कहां से आई ये प्यास आपकी जानने की ये तो पूरु जन्म पिसले जन्मों में कुछ किया होगा ना आपने आज जी गुरु जी ये मेरे अंबर ये बहुत ही जबदस्ट प्यास है कि मैं दिहान साबनाईया उतर करते हूं और अच्छा ये ये एक चीज है कि जैसे मैं दिहान तो फोड़े समय से करते हूं सद्गुरु का अने ज्वाइन कर रखता है तो उनकी शामुजी महासुरा जरा जरा करती हूं और लेकिन एक चीज है मैं ये महसूस करी है कि जैसे जब हम इस दिशा में चलते हैं तो बहुत सारी जो हमारे चारोड लोग हैं वो तो इसको समझते नहीं है तो उत पड़ा सा मुश्किल भी होता है और उसकी मेरे घर में ही नहीं कोई समझता है बात की कि मेरे बात करने में लगता है कि मेरे बात करने में लगता है कि मेरे बात करने में लगता है टाइम वेस्ट हो रहा है तो नहीं जाने में भी टाइम वेस्ट लगता है तो एक पी जमें महसूस करी है कि पिर इस साथना में आने से वह सबसे दूर हो जाते हूं पर हमको इसकी देखो दो बातें आपने बोलिया यहाँ अब आप माइक बंद कर दीजिया अपना एक बात आपने बोली कि जब आप साधना करते हो तो आपकी भाषा को नहीं समझता आपकी बात को को नहीं समझता मेरे को लगता है यह समझया आप सब के साथ ही हो रही है यह समझया आप इस प्रोलम को सेज कर रहे हो और यह साधक की यातरा है जो हमारी जो meditation की journey है उसमें यह बहुत common problem है इसलिए गुरु की जो है importance है क्योंकि गुरु ही आपकी भाशा को समझ सकता है आप क्या बाशा बोल रहे हो, किस बारे में बोल रहे हो कहां खड़े हो, गुरु वो देख सकता है क्योंकि गुरु भी तो उसी रास्ते से होके आया है ना सिरफ time का ही फरक है एक चोटी सी कहानी में और को याद आती है जब बुद्ध बुद्ध हुए ना पहले तो भो गोतम बुद्ध तो बाद में हुए पहले वो सिधार्थ थे राजा के बेटे थे जब उन्हें ग्ञान प्राप्त हुआ जब बुद्ध हुए तो उन्होंने प्रणाम किया किसको प्रणाम किया जो उन से पहले हुए बुद्ध है उन सब को एक बार दोबारा प्रणाम किया तो उनकी शिश्चों ने पूछा कि आप किसको किया बोले अब जो आने वाले बुद्ध है उनको किया तो बहुत बड़ा अंतर नहीं है गुरु और शिश्चे में सिरफ अंतर यह कि जिस रास्ते पर आप आज चल रहे हो मैं उस रास्ते से होके आया हूं इसलिए आपके बाश्याको समझ सकता हूं आपको किसी को मिलने का मन नहीं करता वह समझ सकता हूं आपके जिन लोगों को आप अपना मित्र समझते थे वो भी छोड़के चले जाएंगे आपको वो भी समझ सकता हूं तो साधना का पत्थ तो ऐसा आया देखो आपको अकेले होने के लिए तैयार होना पड़ेगा आप ऐसे मत सोचना वही भीड भाड मेरे आसपास पनी रहेगी और मैं तो ध्यानी ब बताऊंगा आपको जब अगली बार क्लास लोंगा यम के पांच नियम है जैसे अहिंसा सत्य अस्ते ब्रह्मचरिय अपरिग्रह फिर नियम के पांच है शोच संतोष्तप स्वाध्य ईश्वर प्राणिधान इसको डिटेल में बताऊंगा कि इनकी क्या इपोटेंस है एक सा बात में और एक और भी रियक्शन मैंने इसकी देखी है आप शायद आप लोगों ने इसको मैसूस किया होगा कुछ ने कि जब आप ध्यान के लिए बैठते हो तो आसू निकलने लगते हैं रोना आता है यह उसी कारण से है यह वैरागे के कारण रोना आता है क्योंकि बाह है ज Case मैं भी है भाई भीएखन भीए इसकी है माबाप भी यहा बैठे हूए मित्र भी यहा बैठे हूए पैसा जो मैंने कमाया रही सारा पैसा वीए पढ़ता हुआ है आंक बंद करते ही कुछ वा आता नहीं आपके पास इसलिए वह जो अकेला अपन कचोटताना आपको उ सच क्या है मेरा क्या है और पराया क्या है तो जब आप आख बंद करते हो तब वह रहता है यह तो पता ही था मुझे जब कन्फूजन होती है ने तब वह आसुआते हैं चलिए और कुछ बोलिए कुछ को सनो तो मैं आगे फिर मूव करूँ हां परणाम सपना सोनिया सोरी सोनिया जी बोलिए माइक ओन कीजी अपना परणाम क्यों कि अभी आपको अभ्यास नहीं है इसलिए जब अभ्यास करोगे वह जल्दी जल्दी होने लगेगा फिर लगता है समय शुरू में समय लगेगा उसमें लेकिन आप में से अभी आप देखना अभी आपके सामने ही कई लोग बोलेंगे ऐसे कि हमारा टाइम घट गया पहले जो तीन मिनिट में होता था वो अब तीन मिनट से समय कम हो गया दो म ना वो रोटी गोल बनी थी, ना वो सुंदर बनी थी दिखने में, अब गोल भी बनती होगी, सुंदर भी बनती होगी, क्या हो गया वो, अब्यासी तो था ना आपका, प्रैक्टिस दी ना ऐसे, तो चलो, और कुछ नहीं है मेरे ख्याल से, आपको हाँ, शुब काम नाए है, अब्यास करते रहा हूँ, प्रैंढ प्रसंता बिष्वास जी आजâyी है, लाइन में, प्रृण जी परनाम, परनाम, तो बुरुजी मुझे पूछना तो बहुत कुछ था अराम से बोलो तो आपको सुनने में जो समस्षा मुझे है मेरा जो जो तकलिप हो रहा है मुझे बहूद कब खेंभी लेसे लिए सकते है बने में खेंभी लिए नहीं करें में आपको दो तकलिप हो रहा हुद गुदे जो आ जो याय खोना से शुड़ता करके करने के नाभी को ऊपर निच करने में शांस खीचने में मुझे नाठ में तो ऐसे मुझे नाठ को फैसे ऊपर करने में सांस लेने में हो रही है तो ऐसे में कर रहे तो समसी q descended का ए गलत है जो मैंने ऐसे नाक को फड़ा उपर खीच के सास को लेगा अभी कर सकते हो शुरुवात में आप कर सकते हो लेकिन फिर वही है ना कि आप कब तक नाक को पकड़ोगे कब तक ऐसे खीच के सास खीच होगे अभी शुरुवात में कर सकते हो क्योंकि प्रैक्टिस नहीं है भ्यास नाक को भी नहीं पता अभी हम इतनी ज्यादा सास क्यों ले रहे हैं अभी तक तो जीवन भर आप छोटी सास लेते थे छोटी सास छोड़ देते थे अब अचानक से आपने परिवर्तन कर दी है नाक को समझनी आ रहा तो थोड़ी हमारी बोडी लैंग्विज को समझने में थो को हम खाते हैं पेट में ऐसे डालते हैं फिर निकाल देते हैं बाहर वो पेट को इंटेस्टाइन को साफ करने के लिए स्टमक को साफ करने के लिए अब मैं करता था शुरू में जब मैं पढ़ता था स्कूल में तो मैं गुरुजी को बोलता है रोज अपने इतनी सी आप त है यह अब तो निगल लो इसको ऐसे ही स्वास भी आपकी नाक भी आपका लंक्स भी आपके समझ जाएंगे कि आप सांस को थोड़ा चेंज करना है वो आप उसको एक्सेप्ट कर लेगी फिर वो देखो आप नया पैन भी हाथ में पकड़ते हो तो उंगली में कभी-कभी छाल प्रणाय में शुरू किया हूं मैंने आपके समीज में आके तो और बाकी फूरा दिन हालाग से एक एनार्जी मैं मैं सिस्कर रहा हूं तो ऐसा कभी फिल नहीं किया मैंने पहले कभी नहीं किया तो अच्छा लग रहा है स्वास स्वास लेता था जिंद के बड़ लेते आया तो अच्छा लग रहा है तो अच्छा लग रहा है तो अच्छा लग रहा है मुझे तूरा दिन अलग से एनार्जी फिल हो रहा है तो मुझे अभी भी प्रानायम को एकाल से करना नहीं आया मोझे तो जितना भी मैं पत रहा हूँ प्रानायम को तो उसमें थोरा-τοरा उस्थोरा अच्छा लग रगशे खिल रहा है और नाग भी क्लियर हो रहा है पहले दिन जो नाग अंदर से बन था तो आज घ्रे घ्रे खुल रहा है ऐसा मुझे लग रहा है हाँ हाँ वह भी होगा पटीब अब और और कुछिद अबलो बलो हाँ इसलिए तो आपको सब को इकठे विठाया आपने हालकि कही लोगों ने मुझे से कुछ पूछा भी तो मैंने बोला कि सब संडे हम बात करेंगे कि ऐसे बोला ना ऐसे रिपला किया क्योंकि मुझे पता कि वो जो आपकी समस्य है ना वो कहीं हो लोगों की आए तो एक साथ जब हम बात करेंगे हाँ दीपक जी आ जाई है दी बोलिए दीपक जी क्या नाम गुरु जी पर नाम गुरु जी वो अभियास को पिस्रे साथ इन से चली जाये और अशर भियास में कुछ बाते नोट करेंगे है जो आपके समक्स देखना जोओंगा आजी बोली आराम से बोली है जैसे कि एक चीज तो मैंने पाए है कि पूरे दिन बर में को स्यावता जाता है कि अदिक है कि अधिक्तर समय पे स्वभावी गुरुष चारतों चाहिए, कभी-कभा वाल श्रुष्मना चाहिए, यह अदिक है तो कल से मैं वाटर फास्टिंग प्यो हूँ और कल से जब वाटर फास्टिंग शुरू किया तो फीबर भी शुरू हुआ कल ही सही लेकिन आपके शब्दों से आपके सानी दें से उश्यक्ति मेली और बिना किसी उससे और कॉंटियूस हो रहा है और अब भी वाटर फास्टिंग तो बुखार की जो फीलिंग कर आपको काफी जादा हो वही थी 102-103 जैसा बुखार लग जाथा तो फिर लगा कि चंजे स्वर मैंने यूज किया चंजे स्वर को मैंने आदर अदर अचलब अभयास किया उसी स्वर में सोया और बस आपकी बात ही गूंद रही थी और सबले तक मुझे 60% अराम है अभी कुछ खाने की बीश्चा नहीं है तो अच्छा लग रहा है पर यह कुछ पीजे हैं साम में है जो सिरफ बुखार ही दूर नहीं होगा आपका आपके शरीर में जो थोड़ा बोड़ा दर्द होता है ना वह भी ठीक हो जाएगा और बुखार ठीक हो जाएगा आप एनर्जी एक फिल करोगे दुबारा से तो आप करते रहो प्रैक्टिस हम करेंगे फिर बात पूनम जी नमस कैसी चल रही है प्रैक्टिस कुछ किया आपने बताओ पिछले एक सब्ता में होगा ज्यादा तो ने पर जितना मेरे से बन पाया मैंने किया है जिसमें जो आपने बताया था यह वाला और पेट कुला के वो ब्रीजिन आउफ वाला और स्वर्चित करना हां टोटल में 20-25 प्रैक्टिस की मैंने किया अचा है ठीक लगा और जो कहते हैं ना कि मन जो है रिलाक्स होता है वो मैंने बहुत पील किया इसे करने के बाद एवन जब हम आग बंद करके ब्रीद इन आउट करते हैं थोट्स आते हैं तो फिर कई बार थोड़ा सा वो भी हो जाता है फिर शोल्डर में थोड़ा सा वो लगड़ा है थकावट सी में लोगती है बाकी वो जो चक्तर आना वो सब नहीं है इसका थकावट का जवाब मैं भी दूंगा अभी यहां पे वो है दीपा अगरवाल जी है उनका सवाल जो थोड़ा ऐसा ही है कि उनको थोड़ा अब कि अब ही मैं टाइम कम भी देपा हुआ है अब टाइम दो आप टाइम तू देना पड़ेगा देखो आप टीचर ओना स्कूल में नहीं मेरा ओफिस लेना इस अच्छा अच्छा निरुजी टीचर है एं चलो ठीक है यहां तो इसमें कर लिए करो क्या करोगो इतना काम कर गया है यहां तीक है चले फिर करेंगे बाद आप से अधी पागरवाल जी आजए यह प्रणाम कैसे हो परनाम करेंगे आप अच्छा लग रहां मैत वक्रणागर्ण अच्छा लगए कृच्छा लग्षा लगए को तवक्या है कि अदो इक फ्रस्मे किया था कि मेरी राइछ नोस्रे बहुँझ जाँधा ज़ती गूरा दीनील लगभाग राइछ नोस्रे चल्था ते पुरा द मुझे ये ये समझी नहाता है कि राइट चल रही है के लेफ चल रही है। जो में अगे बहुत हम अच्छा समयसुस होता है कि वहानी बॉक है यह बहुत अच्छा फिल हो रहा है। दूसरा शान्ती मुझे बहुत महसुस होने लगी है, ब्रीधिं ऐट साटे पहले मेरे को लगता था कि में शायद पात सार सेकंड भी खीच थी ती और तो तो काफी लंबा मेरा लगभग लगभग थी तो कि एक बिढ़ भी ज़ कर दुदो कि लेड़ मेरा ले बिढ़ वाला है उसमें मुझे लगभग 10 असाइट्स कर ने में लेफ और राइट करने एक गंटाफ लगजाता है तो मैं दो सेशन में एक सुबे और इक स्याम को मतलना पंतरह सब शाइट्स आट्स कर बाती मैं अपना पुलाने और को करती हूं और नोस पान वाला जो है भी पंदरा पंदरा बार कर रही हूं तो मुझे बहुत बहुत शांती लग रही है पर मैं को एक जो फीलिंग आई वह यह है कि तस ग्याराश पर चेंज करने के बाद बॉड़ी का टेंपरिचर मतलब ऐसा लगता है जैसे मुझे बहुत गर्मी लग रही है पसीन में लगता है और मैं ध्यान देती हूं अपने करने के बाद किसे पसीना आता है ऐसे मुझे पसीना आने लग जाता है तस क्याराश वाद चेंज करने के बाद चलो अब आपका माइक बंद कर देता हूं फिर आपकी बात कर जाब दूँगा आपको यह जैसे अभी पुनम जी ने बोला था कि उनका शोल्डर जो है हेवी हो जाता है या दर्द होता है कंदे में या उपर नीचे लचक जाता है ऐसे या पसीना आ जाता है बहुत जाता है कई लोगों को कमर में भी दर्द होता होगा हिप्स में दर्द होता होगा पैर सो जात हो. आप इस स्वर्दना में करके रहे हो. आप अपनी शरीर की एनेची का फ्लो चेंज कर रहे हो. पूरी तरह से. ब्लास का था उसको राइट में भेजह रहो राइट का लेफट में जा रहा है वो अनेक बार वो चेंज हो रहा है. ऐसा अभी जैसे में ने बोला था जो काम आपने कभी नहीं किया था, जिसका भ्यास नहीं है, हमारी बोड़ी कई बार शोक हो जाती है, एक सर्प्राइज हो जाती है बहुत जाती है, कि यह क्या हो रहा है मेरे साथ यह, तो उस रियक्शन में कभी-कभी एक अंदा दर्द होगा, उस रियक्शन में शरीर से पस identify कर सकता हूँ कि अगर आप इन بातों को face कर रहा हो तो आप कुछ कर रहे हो आप करते रहो मैं सही गलत कुछ नहीं है फिर दुबारा से अशी भोलूगा थो आपके प्रोसर्स जो है अप मार्ग में आप चलोगे तो यह एंगर वे एकicated बार कर जी बैठी थी उन्हेंने बोला तीन-पांच मिनिट लगते हैं स्वर्चेंज का आपका समय उससे भी ज्यादा लग रहा है लेकिन वो समय गटेगा अभी आपके सामने कोई और बोलेगा कि एक मिनिट से भी कम में टाइम में स्वर्चेंज होता है तो अभी तीन मेने बाद आ आजो नमस्ते याराम याराम बस ठीक ही चल रहा है सब कुछ और किया अच्छा करा है बस वह थोड़ा सा जैसे पीपा छी ने बोला थोड़ा सा स्विटिंग पील हुई थी बाकी बलकी करने के बाद एनर्जी भी पील हुई है कि जो मेरा बॉड़ी एट पेंड़ी पेंड रहता है उसमें पूला सा बेटर पी हुए है रिलीफ मिला है पाकी सिर्फ नॉर्मल चल रहा है बस से इक पार आप चेक कर ले ना यह कैसे हम लोग प्रोस्टेस में कर दाए है पाकी तो सब ठीक है है हाँ ठीक है धन्यवाद नीरु जी मेरे घर से सिरफ एक मिनट की दूरी बे रहती है एक मिनट की दूरी बे और मैं अभी दो मेने इंडिया में था इन्होंने मेरे को सो बार बुलाया होगा कम से कम के एक बार घर आ जाओ एक बार घर आ जाओ नहीं जा पाया मैं एक मिनट दूरी सिरफ अगर बाग से तीन दिन पहले फिर मैं गया, जब मेरे को लगा कि अब तो जाना ही पड़ेगा, बात नहीं बनेगी बिना जाए, तो ऐसे हो जाता है कद कभी, चलिए, नेमा भाई जी, आज़ेए, माई कौन कर लो अपना, आपको तो आना था वैसे साड़े आठ बजे, आप गुजरात से हो, आप अभी आ गए, कोई बात नहीं चलो, अभी माई कौन नहीं है आपका, माई कौन करो, माई कौन, अभी आपको नहीं बुलाया, अभी आपर को वेट करो जड़ा, नहीं आपकी आवाज नहीं आ रही है, आवाज नहीं आ रही है, आपका माई कोफ है, निमा भाई आपका माई कौन है, नहीं, नहीं आ रही अभी, नहीं है, किसी को नहीं हारी आवाज, या मुझे नहीं आहारी, नहीं आवाज नहीं आ रही, आब खुला माई, हां जी परणाम कैसे हो प्रैक्टिस किया कुछ के नहीं कब पिछले बार तो थे आप कब जोइन किया आपने नहीं किया था चलो फिर थोड़ा भिहास करना फिर बात करेंगे आपसे नहीं नहीं ब्हाइम मुझसे लगब एक साल से चुड़े हैं तो इसलिए इनको डाला इस गूरूप में इनके बिनपूछे ही डाल दिया थे मैंने इनको पूछा नहीं था गूरूप में एड़ी किया इनको चली फि अपना miik जी खुलाए और भोले। आवाज आरही है आधी एधी事情 through नमस्ते नमस्ते परणाम मेरे अब नहमर आधाhem यहादेटी के द्यूंशे लुह से बत्ते के नामbuster तो इधर जालों में फोड़ी प्रोब्लम आती है वस अच्छा जैसे गुबारफ फुलाती है तो दर्द होता है थोड़ा वैसे कोई बात निए वह थोड़ा अभ्यास करोगे हो जाएगा ठीक वो तो इसमें प्रोब्लम आती है मझे बहुत ज़्यादा आती है कभी कभी तो ज़्यादा नहीं हो पाता मेरे से देखो ज़्यादा तो करना पड़ेगा नहीं होगा तो भी करना पड़ेगा अब दर्द होता है तो दर्द भी सेहन करना पड़ेगा अब आपने अपने बेटे के ना लट्डू के बारे में तो जानते हो लट्डू की बात करो मोबाइल की बात छोड़ो आप एक लट्डू है आपके पास आप खाऊगे आपने बेटे को दोगे दोनों खालोगे लेकिन अकेले आप नहीं खाऊगे कितने बड़े आपके बच्चे बच्ची 16 साल की है और बच्चा 15 साल है अच्छा है अच्छा कर सकते हैं इस उबर में तो हाँ मैंने इसलिए जोइन किया मेरे कोड़ी में एक तो हाँ कराबसी होई दीक्से में मेरे वह स्वेश्ट एक पार होगे तो इस चक्र में स्क्राइब मेरे स्क्राइब कर देखो इस दुनिया में आना जाना तो एक परमात्मा की सारी व्यवस्ता है उसमें ना आप कुछ कर सकते हो ना मैं कुछ कर सकता हूँ और कुछ नहीं पता हमें के हम कल तक भी हम सब होंगे यहां पर या नहीं होंगे यह तो इतना अंसर्टेन है कोई नहीं जानता इस बात को इतना गहराई से कोई दुनिया में इससे अच्छी कोई बात नहीं हो सकती कोई दुनिया में कोई अच्छा ऑप्षन इससे अच्छा नहीं हो सकता तो आप अब भ्यास करते रहो आपको निश्य तुरूप से लाब होगा अमित जी आज़े ही, अमित्यागी गुरु जी परनाम परनाम आत्म लुद जी पहना परना अलभी है ने पहना करा तो मुझे ने उसे उख़वा नहीं है पूरी तरह से ने कर भी लिपाया ने बहना बना लो कोई बात नी पकड़ लूँगा मैं उसको भी इचिंता ना करो पूरी जी ये जो बताया सब ने पताया तो चक्कराना वसरोगोना तो बताया मुझे जब्की में क्रिया करता हूं तो पेट में दर्द होना सब हो जाता है देखो लगबग लगब मैं इस बात का जवाब दे चुका हूं आपको आपके बोडी में होने वाली जो रियक्शन है ना वो इस बात का प्रतीक है आप कितनी बार एनर्जी को चेंज कर रहे हो आपकी बोडी कुछ ना कुछ भी रियक्ट करेगी वो किसी ने किसी रूप में तो पेट का दर्द होना भी और बाकी अनकंफिटेबल आप जो महसूस कर रहे हो वो भी उसका पार्ट है उसको साधना का मार्ग अपना एक मान के चलो ऐसे ही वो थोड़ा होगा लेकिन लगबग दो तिन सब्ता के बाद आप देखना वो आपनी शिकायत करोगे इस बात की लेकिन रेगुलर उसको करते रहो आप टाइम आप दो हाँ टाइम तो आपको ही देना पड़ेगा देखो हंजी बोलिए मैंने अलड़ी मेंशन किया इस बात को बैक में भी दर्द होता है हिपस में भी दर्द होता है पैड सुन भी हो जाते है क्योंकि मेरे को पता है आगे कौन सी बात आने वाली है तो यह नोर्मल है इसकी चिंता ना लो आप हाँ और बता है तो विश्ण में स्वर्चेंज होता है लग्वागर तो लेड़ मिनट में हाँ अच्छा बात अच्छी बात हाँ ठीक है फिर करते हैं बात अनू जी आजेए अनू जी आजेए हाँ जी बोलिये कैसे चल रहा है प्रणाम कैसे चल रहा है अभयास आपका बताईए क्यों क्यूं कि में बाहर तो बाहर ही कर लेते तो उसमें क्या है जहां गए थे वह कर लेते वहां पर कुछ ऐसा यह नहीं था, एक मुझे काफी ज्यादा, मतलब शान्ती नहीं थी गह में बहुत सारे लिए तो मैं कर नहीं पाई हूँ, मतलब दो तिन बार इस वा लेकिन हाँ मुझे काफी रिलीफ उसके लग रहा है और मेंटल जो एक दिकत होदी थी मुझे गुस्त तो उसमें थोड़ा सा रिलीफ लग रहा है हां करो फिर आप प्रक्टिस करो आप फिर करते हैं बात हां प्रक्टिस करो आप पर निशान्त जी आजाई है लेट आयो आप तो, कैमेरा खोल लो अपना, माइक खोल लो आजाओ निशान्त जी नहीं है, सज्जनलाल जी आजाओ माइक कौन कर लीजिए, अपना माइक कौन कर लीजिए, माइक का अभी नहीं है माइक कौन आपका, माइक कौन कीजिए, आवाज नहीं आ रही आपकी, नहीं आवाज नहीं आ रही आपकी, सुनिदी परिहार जी आजाइए, माइक कौन कीजिए अपना, अब वेट करो, अब आपको वेट करना बड़ेगा, अब सुनिदी से बात करता हूँ, फिर आउँगा आपके पास, हाँ, सुनिदी जी आईए, कैसे हैं, हाँ, जैसी हराम, बोलिए, कैसे हो? प्राक्टिस पर जाता थे नहीं होबाद, स्टार्टिंग दो दिन मैंने की थी प्राक्टिस, मैं अभी ऐसे ही मेरे प्रादर इंगा, बहुत सारे लोग घर में आये और इस वजह से मैं बहुत अच्छे से प्राक्टिस को नहीं कर पाई, लेकिन जब भी मुझे समय मिला, मैंने प्राक्टिस की, और बस वाकी जब है नापके उपना थे छोड़ दिया, जबी मेरे प्र मुकेश बट जी आजए है, प्रनाम गुरूजी, प्रनाम, कैसे हो, बड़ी असर गुरूजी, आपके चैनल के युड़ियों तो मैं एक सार से देख रहा हूँ, मैं बहुत इच्छती जाइन होने की, आपको मेसेज भी किया था, तो अभी प्राक्टिस चालू है, मेरा प् अच्छती जाए, तो थोड़ा उससे दिक्षो तो जादे चलता है, राइट टेक्रम बहुत चलता है, तो एक डॉक्तर ने बोला अंदल का हड़ी बढ़गा है, शाएद आई साथ, तो ऐसे है, तो इसे हड़ी के बढ़ने से इसका कोई परभाव नहीं है, वो हड़ी मेरी भी बड़ी हुई है नाक की, लेकिन उसका स्वर से कोई सम्बंद नहीं है, आपको यह बताओ मैं बात, आप अभी अभ्यास करो, लेट और राइट को प्रैक्टिस करो, जो अभी लेट के बताया ने, उसका अभ्यास करते रहो, एक महीने के बाद आप देखना यहीं बोलो होगे, आपके बहुत पड़ी बरतन होगे आपको, हाँ, जो शरीर की बीमारी है, उसका इससे कोई सम्मंद नहीं है, वो अलग है बिलकुली, स्वर का बदलने हाँ, आप इसको मैसूस करोगे, एक लगबक करो अब इसका अभ्यास, आप थोड़ा टाइम स्पेंड करो, थो हो रहा है, प्रैक्टिस कर रहे हो, हाँ, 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 कुछ मताओ, कुछ कोच्चन हो आपका, कुछ बात शेयर करना चाहते हो आप तो, बोलिए, नहीं सार, काफी अच्छा इस्पिरिंस है मेरा तो भी रखे, मतलब जो आप तो बोले थे मुझे, और मु हाँ, ठीक है, आप करते रहो, प्रैक्टिस करो आप, कुल मिला के आज आने का मेरा परपस ही था कि आप सबसे थोड़ी बात कर लूँ, आप पिछली बार तो टाइम नहीं मिला था बिल्कुल, और आप बिल्कुल मेरे पास बच गए है, तीन मिनट, मैं कॉल खतम करूँग फिर दोबारा जो दूसरा ग्रूप है उसको लूँगा, आज तीन चार घंटे यहीं बैठने का प्लान है मेरा, अब बताओ कौन रहे गया अब, कुछो नहीं, अभी जिसका नमबर लगा वो आजो, हाँ, सज्जनलाल जी आजो, बोलो, कैसे हो, प्रणाम, प्रणाम, प्र प्रणाम, अभी गहरा कुछ किया नहीं ज्यादा, और बड़ी प्रणता हो रही ही कि आपके सानेत्य में, आपकी प्रणा से बहत कुछ करूँगा, अभी तब तो कुछ-कुछ, बड़ी मुश्किल से नही कर पाया हूँ, योग साधना की जानकारी, स्वरयोग की जानकारी तो बहुत पहले से थी, लेकिन दुरबा के बस कुछ भी नहीं कर पाया, मुझे लगता है कि इसका कारण है ही कि गुरू का सानेत्य मिलना, गुरू की प्रणा के बिना मार बरसंग के बिना कुछ नहीं हो सकता है, इसा में अनुगो की है हाँ, कह सकते हो, कुछ हद तक कह सकते हैं इस बात को भी, रमन जी आजाई है आप, रमन जी इसके बाद आप, इनके बाद आप आई है, क्या नहीं कर पाते है, दुबारा बोलो, मैं नहीं समझ पाया आपकी बात, जी मैं निरंतर मतलब ही लगाता है, जो कंट्यून योग हाँ, देखो, रेगुलर तो आपको ही होना पड़ेगा, चार काम दुनिया के छोड़ के होना पड़ेगा, आप समझो के सब कुछ करते रहें, इसको भी एड ओन कर लें, तो ऐसे नहीं होगा ना, जी जी, रमन जी आजी ही, अपना माइकोन कीजिए, नमस्ते बिलकु ठीक आप कैसे हैं, बड़ी बड़ी, सर मेरा एक क्वेशन था, जैसे वो एक पहले भी जन्दी में बुला था, मेरा भी जादार लेफ्ट चलता है, चंदर सबर, खाना खाना के बाद तो जैसे मैं लेट जाता हूं, वो सूरे चला लेता हूं, खाने के बाद भी कई बार उसके थोड़ी देर बाद फिर चंदर सबर चलता है, वो होता है, तो वैसे को मैं मुझे लगता है छे महीने हो गए होगे, मैंने सिप्स वो रोदय पढ़ी ची और एक सांस के रहसे बुक तब से मैं फॉलो कर रहा हूं लेकिन मेरे दो तिन क्वेशन ही थे, मैं तो जैसे सब तो मैं भी जैसे अब को पता ही ऑस्टेलिया में भी शाद भी चाहते हैं, तो मुझे में तो फनेंशल का ही वो था, जैसे मेरा पंसर्न था कि प्रिथिवी और जॉलतत्तव को कैसे एक्टिवेट करना है, लेकिन अभी जो अपने बोना का प्रेक्टिस वो तो नहीं हो पा क्योंकि मैं जानर्स काम कर रहा हूं तो वहां पे कोवेट फैला हुआ तो फोड़ा फिजिकली और मैंटली काफी ड्रेनिंग थे लास्त दो वीक, तो वो तो प्रोपरली नहीं हो पा है, जैसे अपने प्रेक्टिस बोला था, लेकिन देरे देरे करेंगे, लेकिन जो अपन और भुल बंद हो गया उसके, वो दिक्कत आई थी, तो मेरा एक क्प्रेशन है, जैसे हमारा होता नहीं कि शुकलपक्ष के पहले तेन जिन चंद्र मा उना चाहिए सूरह उना चाहिए हमारा उदे जैसे हम उठते हैं उसका होना चाहिए सांस चलवापने बताऊंगा बाद अगली बर बताऊंगा आपको थोड़ा थोड़ा सबके लेवल से एडवांस कोश्चन पूछ लिया आपने बाकी बाकी स्वर की बात जो है आपको स्वर जो बदलने का तरीका बताया ना आप उसको रेगुलर करो उस पे टाइम स्पेंड करो हाँ जी उससे क्या है स्वर मजबूत होगा और स्वर मजबूत करने का तरीका आपको अगले संडे जब बैठूँगा अगले संडे 25 को नहीं 25 के जो अगला संडे आएगा उसको तब बैठूँगा आपके साथ तब बताऊंगा स्वर को मजबूत कैसे करें चंदर स्वर चलत टेस्टे जुटे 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 हैं कर दो नमस्ते जी नमस्ते सभी को मोईद जी कहां चले गए थे पिछली बार आप एक बार एपसेंट होने के लिए जलेवी खिलानी पड़ेगी आपको प्रणाम सभी को प्रणाम नमस्ते नमस्ते प्रणाम प्रणाम चलो दो मिनेट रुक जाओ अभी सब आ जाएं जारा फिर हम शुरू करते हैं आज क्या सेशन हम एक बार एपने के सहीं आप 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 हम आप आप कर दो कर दो कि यह Southern कैमरा भी आप सभी ओन कर लिए। कालीजी अपना प्लीज फिर मैं भी कैमरा अपना बंद कर लूँगा फिर ओडियो से ही बात करेंगे फिर हना और जो कैमरा बंद करेगा उसको एक मिठाई का डिबा लाना पड़ेगा अगली बार हाजी नमस्ते सभी को परणाम आज मैं कम बोलूँगा आपको ज्यादा बोलने का समय दूँगा और आपके थोड़े एक्सपिरियंस मैं पूछूँगा के आभी जो पिछला एक वीक पीता हमने उसमें क्या अभ्यास किया क्या प्रैक्टिस की और कुछ आपको जो समस्याएं आ रही हैं उनका हम समधान करने का प्रियास करेंगे हाँ चलिए अमरुथ आजएए एक एक करके मैं जिसका नाम बोलूँगा वो अपना माइक ओन कीजिएगा फिर हम बात करेंगे फिर आप फिर दूसरा नाम बोलूँगा मैं जी बोलिए कैसी प्रैक्टिस चल रहे हैं आपकी यह प्रणाम्म्रू सी अच्छी प्रैक्टिस चल रही है इस अब्रैक्टिस में आपने बोला कि स्वर बदलने के लिए उसमें तो स्वर बदलते आप बोलो आप सिर तो स्टार्टिंग तो तीन चाल मिनत लगे तेस्ट बदल एक अर तो एक और दो मिनट लगए यह इन रहा और बहुत अच्छी से स्वर बदल रही है मतलब सबस्ट कर रहा हूं मैं सवर बतल देवर्ट रिवर्टित हो ज़या है आपको अच्छी बात है तो वेरी गुड गुड प्रोग्रेस और बताईये कुछ प्रॉलम आपको होई यह तो या कुछ और बात अभी तक तो कुछ अईसी कुछ प्रॉलम नहीं हुए पर सवर तो अच्छी सी बदल रही है और जब भी पता लगने का मोका मिले तो बिना हाथ का तच करें सवर का मैं में आरी है कौंसी सवर चल रही है और इंट चल रही है और जब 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 तियान शब दियान दुश्च काम करते वक्ट भी दिना कुछ पता करें सवर का बदलने का पता चल रही है गुद कुद प्रेक्टिस करते रही है इसको भविता जी आजेए प्रणाम प्रणाब। गुरुषु मैं ट्रेवल में थी, मैं इंदिया आई हूँ और आपसे दो दिन पहले ही पहुंची हूँ, तो दो दिन ऐसे रेस्ट में आज थोड़ा फ्रेश हूई हूई हूँ, तो आज मैं प्रेक्टिस करूँगी, फिर मैं आपको मैसेज करूँगी जो फिर आपने नहीं किया जो पार्ट्स दिन, उसका हिसाब कैसे करें विराब बताओ। जी, एक अपता ट्रेवल में थी, साउथ में, मंदिर गराग में थी, कौन से मंदिर गये, बताओ। रामेश्वरम, मिनाक्षी, टैंपग मतुरई, खन्या कुमारी यह सब साउथ के बैठे हुएं यह सब मंदिर गूमे हुएं। आपको आना था पहले वाले ग्रूप में लेकिन आप आप यहां आगे कोई बात नी। कोई बात नी। आपको पहले ही आना था लेकिन तब भी। अर बताओ, और कौन से मंदिर में गये, क्या खाना खाया आपने वाह पे, बताओ। जी मैं कुम कोनम जो नवगर मंदिर है उन सब में गई। और खाना वहां पर वही सांबर रसम यही सबता। चलो आप प्रेक्टिस करो फिर बात करेंगे हम आपसे। जी प्रणाम। राजशेखर जी आजाईए, माई कौन कीजी अपना। अजी बोलिये, कैसी चल रहे है आपकी प्रेक्टिस। प्रेक्टिस। लेकिन दू समस्या हैं और एक अच्छी अनुगूती है में। समस्या है कि मैं जो सांस को गहरा लेके छोड़ने का दू किया है आपने आप आधाविंटा करने के लिए तो मैं मुश्किल के उसको बारा पंदरा मिंट काता रहा है तो अभी वह है उसके ज्यादा ने करता रहा हूं और दूसरी चीज की एक में जो कभी-कभी ऐसा होता है कि कि धर और कि फ्लивает करने को रहा दो उसके लिएक प्रयास करने के नहीं में मिन मुश्काइम अगला चाहर मिंटिकर में और सणम मुश्किक वाय तो आपकाट करने के बहु कि वहां लेकिन ये जब से शुरू किया है सबसे मेरे को नहीं आ रहा है I'm feeling very energetic अच्छी बात वेरी गुड और राज्षेकर जी हैदराबाद से है और ये और गनिक फार्मिंग करते हैं तो आप जो लोग हैदराबाद में हैं और और गनिक सबजिया और फल खाना पसंद करते हैं तो इनको contact कर सकते हैं ये गुडिया हाथ खड़ा कर रही अभी मैं बात करूँगा आप से वेट और हलाकि मैं छे मेने पहले लगबग मैंने ही स्विच किया है अपना पूरा खाना ही और गनिक पर यहाँ पर एक सुपर मार्केट है वहाँ पर सब कुछ ही और गनिक मिलता है मसाले डाले आटा ड्राइफ्रूट्स और नट्स हैं वो सबजियां फल सब कुछ एवरिटिंग तो मेरा बहुत अच्छा एक परसनल मेरा एक एक्सपिरिंस बहुत अच्छा है और आप सब के पास अगर साधन है या थोड़ी बहुत जगा भी है उसको थोड़ा सबजियां पैदा करने की लगाने की तो आप भी उसको शुरुआत कर सकते हैं और यह एक छोटी सी बात हाला कि इससे जरूरी नहीं है लेकिन मुझे था कि आपको धहरे रखना पड़ेगा आपको पेशन्स रखने पड़ेंगे वो तब आएगा ऐसा नहीं है कि इंस्टेट नूडल के जैसे हम दो मिनट में इसको पकाते हैं ऐसा नहीं होगा ना तो इस तिंग इस सम्धिंग रियली टेक्स टाइम और शायद नेचर ना कही ना कहीं आपके पेशन्स भी चेक करती है कि पेशन्स आप में कितने हैं जैसे आप बच्चे को बोलते हो ना कि ये काम करो फिर मैं आपको चोकलेट दूँगा ये काम करो फिर आपको मैं आईसक्रिम दूँगा ऐसे बोलते हो ना बच्चे को आप बच्चे के पेशन्स चे कर दिये कि हम कितने निरंतरता के साथ हम अपने प्रैक्टिस में रह सकते हैं, तो आप उसको करते रहिए, एक मेने बाद हम जो दुबारा बात करेंगे तो आपका जवाब बहुत अलग होगा देखना. हाँ जी, हाँ नमस्ते, जसी जसोधा जी आजाओ, परनाम परनाम, परनाम. बोलिए कैसा रहा आपका experience, अप्यास का, क्या कुछ किया आपने? मैं वह पचास-पचास पार आपने बोला था, किला और पिंगला करने का, वह करती हूँ. और जपि में करती हुँ तो फिर आंक बन्थ हो जाती और फिर नाभी से एककम फोस में वो नाभी से भो भो शूरु हो जाता है, तो ने प्रडली ही घुरुदेव उस्वुरु हो जाता है, फिर मैंने अपने होच में नहीं रहती मुझे दीना हाथ लगाए वो खुद चेंज करना है मैं मतलब फिल कर सकती हूं यह मेरा पड़ा स्वर है और यह इंगला स्वर है तो वो बिना लगें मैं मतलब वह ईच पहुंचना है इसलिए मेरी प्रैक्टिस कंटीनिव में जल्दी क्यों पहुंचना है किसे अवे हैं? मुझे वहां तक जल्दी पहुंचना है चलो अच्री बात है ये भी आप इसी भावना से प्रैक्टिस करोगे तो देखो कोई भी आपकी समस्या होगी वो ठीक हो जाएगी वो दूर हो जाएगी आप प्रैक्टिस करते रहा हूँ अब तो आपने अपनी शुरू ही की है तो आप करते रहो थोड़ा भ्यास अभी जैसे आप कई पार्क में गूमने जाते हो या कहीं हम ट्रैकिंग पर हाइकिंग के लिए जाते हैं तो हर पचास कदम पे हर सो कदम पे वो वी हैव डिफरेंट व्यू हाना एक व्यू चेंज हो जाता है आप नहीं कह सकते हैं ऐसा क्यों हो रहा है वो just वह होना ही ए यह वो दिस इस इदा पार्ट हो रही है आप कितना उसमें आप दिर्ड निश्चे के साथ उसमें जुड़े रह सकते हो बने रह सकते हो तो आप उसका समधान भी ढूंड लोगे दिर लेकिन most important is आप उस practice को करते रहो है हाँ जी और मतलब जब वो स्वास शुरू हो जाते न तो यह आखे है वो और यहां पर आखे स्तीर हो जाते हैं और पता नहीं ऐसे मेरे आखे जैसे घूम गई है तो अमक सेकंड मतलब मुझे नहीं मालूं एक मिन्ट तो नहीं है लेकिन वह शेकंड के लिए वहां पर पे श्तीर हो जाती और पूरा गूं जाती है फिर मैं ध्यान में ही चली जाती देखो आप आप जब सब लोग है ना जो लगबक पचास-पचपन लोगों का यह ग्रूप है यह इसमें से आपके बिना पूछे ही आपके बिना कहे ही एक और ग्रूप बनाऊंगा मैं उन लोगों का जो मुझे पता है कि जो सिरफ और सिरफ सादरा के उदेशे से यहां आ दो सबसे बड़े बेनेफिट इसके जो होंगे एक तो आपकी फिजिकल हेल्थ और मेंटल हेल्थ पे हम बहुत अच्छे से काम करेंगे क्योंकि मुझे अच्छा नहीं लगेगा बिलकुल भी अगर कोई मुझे से जुड़ा है तो दूसरा कुछ फाइनिंशल भी आपको कुछ प्रॉब्लम ना हो I will be sure about this तो कुछ जो troubles आप face कर रहे हो उनको हम solution उनका ढूंडने का प्रयास करेंगे तीसरा जो कदम है ना जो आपको दियान के लिए चूज करने का वो आपको नहीं बोताब बताऊंगा मैं इसका एक अलग group बनाऊंगा आपको जब जिस दिन आपको उसमें add कर दूँगा तब आप समझ लेना कि मैंने आपको चूज किया है उस meditation में आने के लिए फिर हम अलग से करेंगे और एक और बात ऐसे मत समझना कि ये course जब खतम हो जाएगा तो फिर टाटा बाई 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 ऐसा हो जाएगा ऐसा नहीं आपको जाने नहीं दूँगा कहीं मैं तब भी हम कुछ दिन निश्चित करेंगे जैसे शिवरातरी का दिन है दिपावली क दिन है और जनमास्टमी का दिन है ऐसे कुछ तोहार में जो बहुत इंपोर्टन है जैसे नवरातरी है अस्टमी का दिन है तो उन दिनों में हम कभी-कभी मिला करेंगे तो साधना पर थोड़ा हम चर्चा करेंगे मैं आपसे अपडेट लूँगा क्या आप कहा कर रहे हो त , ऐसा मत समझना कि बस ये दो मेनें बचे हैं फिर अभी को दोबारा नहीं मिलना होगा या कुछ नहीं होगा कि इतना असानी से नहीं आपको जाने दोंगा एक बार आप जाल में फंज गए तो बस फंज गए आपको समझो कितनी एनर्जी हमारी बाहर है भी उसको सब को समेट के सब को इकठा करके उस एनर्जी को हम ने अपने द्यान के लिए लगाना है यह हमारा प्रमुदेश है याद रखना हाँ आप प्रैक्टिस करते रहो मैं फिर करूँगा बात असे शिव चंदर जी आजएए आप अपना माई कोन कीजिए मैंने प्रैक्टिस की तो उसमें केवल सोकरी में ये करवट बदल करी वो स्वरा चालू रहा था और जो आपने बताया था कि मुझे लेना और ना से छोड़ना वो मुझे संभो नहीं हो पाया सर्दी रहने के कारण से कोई बात नहीं आप धीरे धीरे करिए उसको प्रैक्टिस करिए आप गरम पानी गरम पानी और उसमें नमक डालके जो सोल्टी वाटर जो बन जाता है ना उसका परियोग करिए नाग दोने के लिए नाग को साफ नाग को साफ करने के लिए वो बिलकुल ऐसे काम करता है जै से औशदी होती है जैसे दवाई काम करती है ना वैसे काम करेगा वो जी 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 और आप में से जो लोग समुदर के पास है ना बीच के पास जिनका जिनको एकसेस है वो कभी-कभी समुदर के पास जाके भी प्राणायाम कर सकते है जो नैचरल जो सोल्ट है ना नमक जो आत दो-तिन दिन लेकिं फिर बुखार हो गया मुझे फीवर हो गया ठंड लग गई मुझे लगता है जादा तो मैं तो अपने यहां पर मेरा आसना यहीं पर बैटे-बैटे मैं करता रहता हूं अभ्यास अपना और आप नमक का परियोग सब ने करना है आपने आप सब ने ही नम जो हमारा म्यूकस जमा हुआ है नाक में वो सब क्लीन हो जाएगा नमक के पानी से आप नमक का पानी का प्रियोग कीजिए और लेट के जो अभ्यास बताया उसको कॉंटिन्यू करते रहिए आप जी शिव चंदर जी कॉला कॉलापूर से आए और ही 77 आपकी एज कितनी है ब मैं एक पर बाद मैं सब को याद एकता हूं मैं मेरी परमात्मा की जो किरपा है मेरी मेमरी थोड़ी अच्छी है ठीक ठाक सी है तो हाँ एक पर क्या हुआ मैं पहले ताइवान में रहता था यह थोड़ी मजाक की बात है जैसे याद आगी मेरे को लगबग मैं वैसे तो लगबग पांच साल रहा हूं ताइवान में तो एक दिन ऐसे एक लड़की मेरे पास आई तो बोली की मैं पहले आती थी तेरी क्लास में तो मैं ऐसे माथा पगड़के बैठा अपना कहती है मैं दो साल के लिए अमरीका चली गई थी फिर आप आई हूँ वापिस मैंने का अब दो साल तुछ चली गई थी मेरे को भी नब बताए अब मैं कैसे याद रखूं तुझे तो मैंने उस केती है ठाफ उसने बोला कि मैं प्रेगनर्नन्ट होगई थी फिर मैं अपने फ़ती के साथ अम्हेरिका चली गई थी मेरा बेटा हुआ है तो उसको लेके आप वापिस आई हूँ मैं ऐसे बात थी तो मैंने थोड़ी दिर अपने आखमंद की फिर मैंने बोला कि उसको अच्छा इसी समय यहाँ पर आती थी और वहाँ पर बैठती थी तू इतना मैंने उसको डीटेल में बताया तो कहती है हाँ अब मैं मानगी कि बिलकुल याद है अब अपनी जूट वोल रहें आप तो कभी-कभी कुछ बाते ही याद रह जाती है अच्छी बाते हैंना आप बाकी प्रैक्टिस करते रहिए और मैं कॉलापूर में मिलने आऊंगा आप से एक दिन जो गोते ही प्रनाम सोनिया पंजवानी जी आजे ये जाए र्द में कराए आप अचि कर दो है कि आप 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 ऐन चांटे गूझ एपर आप आई प्रयों से नंच अचिन मैंसो नीया वांजवान शानी प्राव महारास्ता मुंबई आप शी तो मुझे स्वर बदलना ड़िए लेट के आजाता है बट मुझे 1 week से बहुत खासी है, मतलब बनरुकी नहीं रही है। इतनी है कि मैं मतलब मेरी health problem हो गई है। और मेरी joint family भी है तो मतलब मैं ज्यादा हो नहीं कर पाती हूं। लेकिन मैं morning में काफी ध्यान देती हूं कि मेरी लीडा नारी चल रही है, और मैं उसी स्वर से पैर नीचे रख रही हूँ, जैसे आपके वीडियो देखे हुए हैं मेने पहले, तो वो प्रैक्टिस कर रही हूँ, जैसे मैं थोड़ा कम प्रैक्टिस कर पार रही हूँ, एट प्रेजन्ट और हैल्थ इशू की वज़े से भी. देखो, दो बाते हैं आपने मुखे रूप से कही हैं, एक तो आपको खासी की प्रॉलम हो गई, उसके लिए आप उपवास करो, कल से खाना पीना छोड़ दो, पानी का उपवास करो, वाटर फास्टिंग करो, दो दिन के लिए खासी बिलकुल खतम हो जाएगी, एक बात, मैं अकेले हूँ, बड़ी मतलब, आप देखो, मैं बताता हूँ आपको, आप सिर्फ और दो, आप सबको, आप बड़े हो, आप सब की बात, सब आपकी बात मानेंगे, सब का ध्यान रखना पड़ता है, बस उसके लिए, यही तो गलत करते हो, आप अपना ध्यान रखने के आपके अंदर सेवा भाव बहुत है, मैं समझ रहा हूँ आपकी बात को, लेकिन आपको जो अभ्यास के लिए टाइम देना है, वो तो आपको यह देना पड़ेगा, वो तो कोई नहीं आपको शेयर हल्प कर पाएगा उसमें? अगर बूख लगे नहीं तो वो खाना मेरे लिए रख देना है, आपने नहीं खाना लेकिन उसको? ठीक है? आप चाहोगे तो क्या नहीं कर सकते, देखो बुखा रहना तो क्या बड़ी बात है, कुछ बड़ी बात नहीं है ना? आप इतने स्वास्ते से अपने परेशान हो रहे हो, उससे तो अच्छा है के भूखा रह ले है ना? वैसे मैं एकादशी पास्ट और न्यू मून, पूर्नी मा ये सब करती हूँ आपने जो बताया है. जल का उपवास करो, जल का उपवास सिरफ, पानी पीना है, सिरफ कुछ नहीं खाना और कुछ नहीं खाना है, इसको करो, आप दो दिन दिन में, तिन में, आपकी खासी बिल्कुल ठीक हो जाएगी उससे. और कुछ करना है सरथ, मैं कर लूँगी, मैं कावी खासी से परिशान होगी बस इतना ही कर लो, इसी से ही कल्यान हो जाएगा आपका, दो दिन में ही आपकी खासी ठीक हो जाएगी बिलकुल थेंक्यू, थेंक्यू, सुर्जी, परणाम आनन्द कुमार कौन है ये कॉमल है क्या कॉमल जी आई ये माई कौन की जी अपना बोलिए नमस्ते परड़ाम और बताओ ये बहुत लोगों को ये प्रॉब्लम हो रही है इसके लिए सब को एक कॉमन बताऊंगा उपाय ये आपकी बेटी है क्या नहां मैं इसका कि अध्या कौन सी क्लास में बढ़ते हो यू अडर्शेंद हिंदी और इंग्लिश दोनो अच्छा आप हैदरबाद में रहते हो अच्छा अच्छा कौन से क्लास में बढ़ती है आदिया थर्ड में अरे वाँ थर्ड में आ गई बहुत बड़ी होगी मुझे पर्सनली तो ऐसे लगता है वैसे कि मेरी बाते इतनी बोरिंग है कि कोई अडल्ट आदमी जो होता है वही ब्योश हो जाए सुनके उसको इनीद आ जाए लेकिन मुझे बहुत अचंबा होता है बहुत आम वेरी सर्प्राइज टो नौ कि बच्चे मेरी बात को सुनते समझते हैं है ना वो फ्री मन से सर्प्राइज से अगर योगियों की पैदा कर देंगे अगर हमारे बच्चे ध्यान में उतर जाएंगे अपने शास्त्र को समझने लगेंगे तो अबर फ्यूचर इस वेरी सिक्योर ये एक बहुत मैं इस में जो है पोजिटिव एनर्जी ब देखता हूं इस बात को इसलिए मैंने आपको लास्ट राइम बोला भी था के बच्चों के साथ सिरफ एक सेशन लूँगा जो बच्चे हैं आपके पंदरा साल से कम उमर के उनके साथ मैं बैठूंगा हां जी और कुछ प्रॉलम है आपको बताओ नहीं हां ठीक है ओके थेंक्यों मुक्ता जी आजेए प्रणाम गुरु जी प्रणाम प्रणाम कैसे हो आपकी प्रेक्टिस कैसी चल रही है बताओ जब से मैंने प्रानाया और डीप्रेटिंग शुरू किया है I feel too confident अब मुझे स्वर पता चलता है कि कौन सा स्वर चल रहा है और खाना खाने वक्त मैं सुर्या स्वर का यूज़ करती हूं जब भी मैं बहार जाती हूँ तब नोस चेक करके कौन सा स्वर चल रहा है उसी का पैर यूज करती है हम और किसी को भी कुछ देना हो मैं वही हात यूज करीं जिसका आपस्वर चल रहा है हम वेरी गुड वेरी गुड करते रहो इसको कोई आपको कोई प्राइक्टिस में आ रही है तो बताईए बताईए , क्योंकि कभी-कभी आप अच्छा नेंद लेते हो अच्छी तरह से नीद आती है कभी-कभी नीद अच्छी नहीं आती है एक जैसा खाना आप खाते हो कभी बहुत अच्छा लगता है वो खाने में कभी उसमें बहुत स्वाद नहीं आता उस खाने में इस बात से देखो हमारा नेचर यही कपड़ा है कभी मेरा बहुत पहने का मन करता है यही कपड़ा कभी यह कपड़ा पहनने का मन नहीं करता क्योंकि हमारी एनर्जी चेंज हो रही है हर दिन हमारी एनर्जी हर एनर्जी का flow change होता है बहुत बारी आप देखो करके रहे हो आप अपनी एनर्जी को left to right, right to left move कर रहे हो कितनी बार कर रहे हो मैंने तो आपको पचास बार बोला है करने के लिए तो बहुत सारे ऐसे physical और mental changes जो है आप फिल करोगे अपनी body में लेकिन यह मार्ग में आनी वाली कुछ गटनाई है जो की normal है the most important is how regular you are in your practice consistency जो है आप अपनी बनाई रखिये वो ज्यादा जरूरी है आप practice करते रहो और आप देखना बहुत अच्छे उस पे चल रहे हो बहुत अच्छे speed से आप progress कर रहे हो हाँ मैं फिर बात करूँगा आप से अजी प्रणाम एक और मैं बात भूल बंगाली और तमिल भाषा सीखने की अब कोन आया है भी हाँ सोनल जी सोनल जी आजएए सोनल वाडेकर जी आजएए प्राम दरो जी प्राम स्रमय कर लिहों पर मिला जाय तरहेर रहे राइट घंस्ट चल रहा है णो सूरीस वट्स हाँ तो मैं जब भी 15-20 मिन रहें जाए तब जाके चेंज होता है पिर छोड़ी टावग स्वर्ब अभी मजबूत नहीं है यह कभी बहुत लोगों की प्रॉल्लम है इसलिए मैंने भी थोड़ दिर पहले बोला था इनको कॉमल जी को भी यही सेम प्रॉल्लम है तो मैंने बोला था सब को एक कॉमन जवाब दूंगा इस बात का और कोई बात नहीं हो जाएगा ठीक है अच्छा है फिर मैं बात करूंगा आपसे जिनेश देशाई जी आजएए प्रणाम गुर जी प्रणाम प्रणाम गुर जी प्रणाम गुर जी खाली स्वर बदलना जो है ना वह बता नहीं पास दूस मिनिट लगता है और मोज एक करना पड़ता है फिर वो स्वर बदलता है मैं परसनली यह चाहूंगा कि आप मेंसे कोई भी ऐसा ना करे नाक को हाथ नहीं लगाना आपने सिर्फ लेट के जो मैंने आपको तरीका बताया उस ही से करना क्योंकि नाक जैसे आप हाथ लगा के चेंज कर रहे हो ना वो भी ठीक है आप कर तो रहे हो चेंज लेकिन मैंने दो नुकसान हों गए आपको इसके करने के एक तो नाक में आपके चोट लग जाएगी नाक में दर्द हो जाएगा बहुत ज्यादा दबाने से नाक को क्योंकि नाक जो है ना हमारी एक one of the softest part of the body है आप थोड़ा सा मिर्च वाला हाथ भी लग जाता है तो नाक जलता रहता ना बहुत देर तक तो इस तरह से एक तो नाक को आप बार बार टेच मत करो दूसरा एक और इसका नुकसान जो यह होगा वह जो नेगिटिव एफेक्ट यह होगा कि जब अभी तो ठीक है अभी आप बहुत ही बेसिक लेवल पे हो जब थोड़ी प्रोग्रेस करोगे तब आप यह जब तक एक बेसिक बात क्लियर न का परियास करो तो थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन वह हो जाएगा आपका हां जी हां जी परणाम हां जी मोहीत आनंद जी आजेए आप परणाम मैं पिछले तस दिन क्लास को मैं करनी पाया था पिछले तीन-चार महिनों से मैंने आपको परसनली मेसेज कियाता हूं स्वर बदलने का अभ्यास कर रहा हूं पचिस से 30 सेकेंड में मैं स्वर बदल लेता हूं करोड बदल के यह तस दिन ही अभ्यास नहीं कर पाया है लेकि हाँ हाँ देख लो जिनेश जी अभी इनका स्वार चेंज होता है कुछ सेकिंड में एक मिनट से भी कम समय हो गया इनका है ना 25 से 30 सेकिंड हो गया है तो यही बात मैं आपको कह रहा था कि आप प्रैक्टिस करते रहो कॉंटिनूसली करते रहो कभी कभी नेचर हमें टेस्ट करती है देखो आप उसमें कितना पास हो पाती हो कितना आप अपनी बात पर जमे रहते हो आप प्रैक्टिस करते रहो यह हो जाएगा आपका प्रैक्टिस होगी इंप्रूव आपकी और कुछ आपको प्रॉलम हो तो ब आजाए माई कोना की अपना आप ऐसे करना जब मुह दोते हैं आप सभी देख लीजिए इस वीदी को समझे लो जब मुह धोएंगे ना तो मुह में पानी भरना है इस पानी को पीना नहीं है ना ही बाहर फैकना है मुह में रोक के रखो ऐसे अब मुह में जब पानी भर लिया तो आख दो नहीं है चार-पाँच बर आख पे पानी की छीट लगाओगे पानी फैकोगे फिर मुह का पानी बाहर फैक दो जो पानी मुह में रोक के रखा था सभी लोग समझ गया है ना कोई डाउट तो नहीं है इसमें दोबार बताऊं गरमी पानी गरम पानी गरम पानी मुह में रख सकते हो लेकिन ठंडे पानी से आखे दो वो तो उसका ज़्यादा लाब होगा आखें ठंडे पानी से दोगे ये आपकी आखों के लिए भी अच्छा होगा और गर्दन के लिए भी अच्छा होगा गर्दन बोले तो जैसे हम बोलते हैं कई लोग ऐसे करते हैं बार बार ऐसे करते हैं गला साफ करते हैं मुकस जम जाता है यहां गले में कफ जम जाती है गल साफ हो पाएगा ऐसे करना है पानी लेके हाथ में फिर बाहर ठैक दो मूह का पानी फिर दुबारा उसको repeat करो वो पानी पीना नहीं है आपने इस बात का बहुत विशेश ध्यान रखना जो मुह में पानी आपने भरा हुआ है उसको बाहर फैक देना है हां जी हां जी प्रणाम और बताईए अब कौन बच गया जड़ा आजाओ जड़ा कोई रह गया के अभी है ओम पटेल आजाओ नमस्ते गुरूश्मा नमस्ते मुझे बैने जो स्वाट चेंज किया कि जो प्रेक्टिशन उसमें 25 तक पॉस्टन उसके बाद कुछ अला भी लगता है जैसे क्या क्या लगता है अलग कोई बात नहीं आप ट्रेक्टिस करते रहो क्योंकि आज सब्सक्राइब करते रहो क्योंकि आज सब्सक्राइब की नहीं न तो this is something very new to us यह हमारी बोडी को भी अभी पता नहीं चल पा रहा कि हम क्या कर रही है यह क्यों हो रहा हमारे साथ तो आप इसकी थोड़ी प्रेक्टिस करोगे तो एक महीने बाद देखना हम दुबारा जब बात करेंगे तो आपका जवाब बिलकुली अलग होग एक मेना प्रेक्टिस कॉंटिनियूसली करो आप बस इसके लिए हांजी हांजी मैं फिर बात करूँगा आप से प्रकाष देखाई जी आजए यह प्रणाम करते है तो बोरी पूरी हल्की लगए है लाइट लगता है तो फूर दिल ट्रेस करते है उसमें टाइम लगता है लेकिन स्वार्टिस करेंगे तो आजए है हां अची बात हाँ उसमें आप continue करो practice हाप अपनी कैसे भी कैसे भी कैसे भी किलास में भी पियो वो भी चलेगा हमारा उदेश्य है मूँ में पानी मूँ में पानी बरना कैसे भी करो वो चलेगा हाँ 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 कलास साफ हो जाएगा आपका हाँ हाँ कौन है अभी हाँ सुभाज सुभाज जी आजाएगे हाँ माई कौन है आपका बोलिये नहीं आपकी आवाज नहीं आ रही है सुभाज जी बोली जरा आपसे बात कर रहा हूं मैं अरी आवाज नहीं आरी न आवाज जी बोलिये उजुवला जी बोलिये उजुवला कि प्राक्रिकों प्रैक्रिस व्यादा लेकिन शुरू के कुछ दिन है तो थिस्माइड के अंदर प्रिपीत किया है अपना और सब पर्पार प्रोब्लम नहीं लेकिन आपने मुँ पानी बर्के किगी आपके पानी बरना है जैसे आपके हाथ में पानी आ गया फिर आख तो नहीं है आपने तंडा पानी नॉर्मल पानी लेना थंडा पानी लोगे तो ज्यादा अच्छा है करम पानी इसको नहीं करना करम पानी से इस क्रिया को नॉर्मल ठंडे पानी से ही करना है कि इसको रिपीट करना कोई बाती आप प्रैक्टिस कीजिए आप फिर मैं बात करूंगा आपसे हाँ सुभास जी आजे ये आप माइक होगे आपका ठीक देखिए नहीं आवाज नहीं आ पारी आपके नहीं कुछ प्रॉल्लम है आपके हाँ अभी माइक ठीक नहीं है आपका अच्छा अभी कौन रह गया और हो गया ना सबके साथ ही बात्चीत हो गई भाविता जी आपने कुछ दुबारा बोलना है क्या बताओ अब इसे खड़के जी आजाओ या अभी रुको आभी आपको बिलाता हूं दुबारा अभी इसे खड़के जी आजाओ प्रणाम गुरु जी प्रणाम प्रैक्टिस ठीक चल रही है अभी पर वो साइनस का प्रॉब्लम में मुझे बच्पन से है और अलर्जिटी का सरदी का भी प्रॉब्लम है इसलिए एंवर्मेंट चेंज होने के बात नॉस्ट्री तो उन्हें भी ब्लॉक हो जाती है कोई बात नहीं आप प्रैक्टिस करते रहो अभी आप प्रैक्टिस करो आप आपका इंप्रूब होगा सुभाज जी आप लिख सकते हैं ठीक है प्रैक्टिस चल रही है तो प्रैक्टिस करो अच्छा सा अच्छे ठीक है भविता जी आजाओ आप बोलो अभी आप एक तो आपने ये बताया कि नाक में नमक वाला पाने लेना है तो वो सिप करके लेना है जैसे मुंग से लेता है या ऐसे डाल रहा है पानी जब क्लींसिंग करनी है नूस की तब सिप नहीं कर पाओगे आप चाहा के भी नहीं कर पाओगे हाँ उसको ऐसे करोंगे जैसे देख रहे हैं देख पाओँ अभी जी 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 यसे नाक से खीचों के साथ वो उस ब्रेसर के साथ ही नाक से पानी अंदर अजाएगा वो ये जो आप नाक से पानी पीओगे ये ठंडा नहीं होना चाहिए ये पानी गरम होगा और इसमें नमक मिला होगा अगर ये पानी ठंडा हुआ तो जुकाम, सिर में दर्द, फीवर सब कुछ हो जाएगा आपको इस बात का विशेश ध्यान रखना जो नाक से पानी पीने के लिए ऐसे बताया ना वो आपने पानी गरम रखना है गरम मतलब इतना गरम के आप सेहन कर सको गुन-गुना पानी रखना है टेंपरेचर उसका थोड़ा वाम वाटर को कहते हैं वाम वाटर होना चाहिए वो यह ठंडा बिल्कुल नहीं होना चाहिए यह ठंडा होने के बाद तीन बातें आपको जरूर हो जाएंगी जुकाम हो जाएगा सर्दी हो जाएगी सिर में दर्द हो जाएगा फीवर हो जाएगा तो बीगी वेरी केरफूल यह पानी आपने गरम रखना है जो मुँ में पानी भरके आपने आके दोनी है वो पानी ठंडा रखना है हाँ अब बोलिए आप तीन-चार साल पहले क्या हुआ था बो मैं तीन-चार साल पहले यह प्रैक्टिस करती थी ल्यूप वाटर सॉल्ट टालके और नोस से करती थी बढ़न मुझे फिर उसके बात मुझे फिर उसके बात मैने पानी ननी इन रखनयए चीरमे दार मुञे दार दादा एक नर्ब में हर टाइम दार रहता था جैसे फट गए फिर मैं में सूचा last hour देखा पहलेश बाफ क्लिंसीम गोई जोग उना पर नहीं जब मैंने छोड़ा तो फिर ये नॉर्मल हो गया वह इसलिए रह गया इसलिए हो जाता था दर्द आपको अब देखो एक और बात भी है जब आप नाक से पानी प्योंगे न तो सारा पानी वह आपका पेट में नहीं चला जाएगा कुछ नाक में रह जाएगा अब थंडी हवा चल रही है या एक जैसे एर का फ्लो आ रहा है तो वह बहुत थंडा बनके जैसे हम सास जैसी भी आप सास खीचोगे वह पानी के साथ वह आपकी श्वास मिलके वह थंडा बिलकुल अटैक करेगी आपके सिर में उसकी वज़े से सिर में दर्द होता है इसके लिए करते क्या है ऐसे लेफ्ट, राइट, फ्रंट, लेफ्ट, राइट, फ्रेंट, करके तेजी से back सास बहार निकलते है और वह पानी बचा हुआ है जब वह बाहर निकल जाता है MPH इसके बाद आपने यह क्रिया नहीं की थी की थी, पता हो, स आपको कैसे पता होगा, पता हो, आप तो मुझे आज मिले हो आप यहाँ, तो इसको भी, बोलो, बोलो, जैसे स्वार की प्रैक्टिस में 7-8 महीनों से बुक पढ़ के कर रही थी, स्वार चेंज, और पैर रखना, उठते समय क्या करना, वो सब चीज़े, पर जैसे एक दिन क् किसी काम के लिए, मुझे स्वार चेंज करना था, मुझे लेफ्ट स्वार चाहिए था, मैं लेफ्ट स्वार कर रही थी, और जैसे ही मैं उस काम के लिए, म sagen, 30 सेकंड में उट्रही थी, पैर आगे रखना मेरे दोनों सवर चलना शुरू हो जा रहे हैं। यहीं चीज मैं सब पांच बार में ने किया, पांच बार ऐसे हुआ, वो क्यों होता है? ये कभी-कभी ऐसे होता है कि देखो, आप तो प्रियोग करना चारे हो left, आप तो चंदरस्वर का प्रियोग करना चारे हो, क्या nature भी आप से वो करवाना चारी है कि नहीं, आप बताओ, जी-जी, वो प्रकरती जिसमें आप जी रहे हो, जो energy आपको घेरे हुआ है, जो energy का flow, जो aura आपके चारों तरफ है, क्या वो भी उससे एक positive, एक combination बना पा रहा है के नहीं? जवाब है, नहीं. जी. अब जैसे मैंने अनेक लोगों को बताया, मंतर जाब करने के लिए, ठीक है? मंतर जाब बताया, वो बोले, पांच-छे दिन किया था, फिर वो छूट जाता है, अरे नहीं, वो छूटता नहीं. आपके अंदर वो शक्ती नहीं है, उस मंतर को धारण करने की. जी. आपके अंदर, आपके शरीर में आपके मन में वो शक्ती होगी, तभी तो आप उसको कॉंटिनूसली रख पाओगे ना? नहीं, तो कोई ना कोई बहाना बना के आप उसको छोड़ी दोगे. जी. तो इसलिए होता है, कि आप उस, आप अपना समझस से, अपना बैलेंस प्रकरती के साथ भी बना पा रहे हो क अपनी. तो एक बहुत अच्छी आप देखना, आप साधना का आपका रिजल्ट निकल के आएगा है, जो आप इन बातों को ठीक से कर पाओगे. आप प्रक्टिस करते रहो, तो पहले अगर आदे गंटे में होता था, तो स्वर के साथ चलू तो पांच मिनट में हो जाता है अच्छी बाँ, very good. मैंने जैसे अभी पहले भी बोला था कि आप मेंसे जो लोग भी इंट्रस्टिड है ना, जो प्योर्ली मेडिटेशन में है, मैं उनको एक अलग से ग्रूप में डाल दूँगा, जो मुझे आप से बातचीत करते करते पता चल जायागा, आपको बताने की अलग से अवशकता नहीं है, कि मैं भी मेडिटेशन करना चाहती हूँ, या करना चाहता हूँ, वो मैं, वो मेरा काम होगा, वो मैं आपको अलग कर दूँगा, और फिर हम बात करेंगे, प्योर्ली स्पिरिच्वैलिटी की, और मेडिटेशन की, और ध्यान की, तब तो हम ये बात करेंगे, कि स्वर को सीड़ी बनाके कैसे चड़ जाएं, सूर्य और चंदर के साहरे हम, जब ध्यान की गहराईयों में उतर जाएं, तब तब बनेगी, अभी तो ये मैं बेसिक कोर्स है, बिल्कुल अभी तो सिर्फ ये समझो कि, अभी तो जान पचान हो रही है, इंट्रोडक्शन हो रहा है, सिर्फ हमारा, आपने तो शायद मुझे सुन रखा है, पहले मुझे जान रखा है, लेकिन अब मुझे भी तो मौका मिले ना, आपको जानने का, तो मैं आपको जान रहा हूं थोड़ा, आप पता लगेगा, इस में से कौन हीरे मोती हैं, उनको आद्धिया बोलेगी कुछ बता, you want to say something? आद्धिया third class में बढ़ती है याद रखना सब लोग. आद्धिया बढ़ती है ये करो कि ये होगा बट्धिया रहा है मां मुटे कुछ लाद ही रहा है मुटे कुछ लादी रहा है रहा है उनके फ्लास पर ही जाओ और मा तीन साहर से से बढ़िया है कि अपने आपको रोज मोनितर करती है कि किस ताइम पर उसका कॉंसर वर्डुता अपने अपी अपनी राइटिं में लिखती रहती है किस देखो पूरा रखाया अपना शही कीपिंग मेंटेणिंग र रेकोरड कि कश कॉंसर चल रा था और कह रही है वह थर्ड लास में बढ़ती है तीन साल से कर रही है वो confused होगी थोड़ी, वो तीन महीने बोलना चाहती थी, लेकिन तीन साल से बोल दिया, कोई बात निए, अच्छा, वेरी गुड, I really appreciate, Adya, you keep doing this, and you will be doing, you will be doing amazing meditation practice, just in three to four months, I am sure about this, हाँ, बोलिये क्या बोलना है, बताये? कोई बात नहीं, सीख जाँगे, आराम से करें, सीखेंगे, कोई जल्दी नहीं है, हम जब दुबारा मीटिंग करेंगे, तो बारा भी बताऊंगा, कुछ सोड़ा बोल, ठीक है? हाँ, don't get nervous, no problem, हाँ, Sonia जी, बोलिये, कुछ बोलना चाह रहे हों कि आप? हाँ, जी, हाँ, उसको करेंगे, इसके बाद करेंगे उसको, हाँ, क्या मैं जाइन कर सकते हूँ? अगर हम बिलकुल organic तरीके से, natural तरीके से, अगर हम किसी दूसरे की help कर पाएं, देखो, अगर आपके पास आस-पास आप नजर गुमा के देखो, कोई अगर सफर कर रहा है किसी problem से, और आपके पास solution है, तो why not? why not we give our helping hand, हाना? तो इसी भावना से, उसको हम करेंगे, उस पे हम काम करेंगे, कि अनेक बातें, देखो, आप तो बहुत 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 ब्रेव हो, जो आप मेरे सामने आ गए, लेकिन कई ऐसी महिलाएं हैं, जो मेरे सामने नहीं आ पाएंगी, ना, आप उनकी सहायता कर पा होगे, आपने आसपास, अपने रिष्टेदारों में, अपने पडोस में, जहां भी आप जाओगे, तो ऐसी ही तो हम देखो, एक जोती से दूसरी जोती जलाएंगे, हाँ, करेंगे इस पे काम हम, मैं आपको याद रखूँगा, आपने इंटर्स दिखाया इसमें, हाँ, और कोई बचा क्या, फिर खतम करें आज इस कोल को, आज चार घंटे बैठना है, मैंने इस कम्पूटर के आगे, देख लो, जितने ओफिस में लोग काम करते हैं, उस तरह काम कर रहा हूं, आस तो, एक सजा होगी मेरे लिए, तो, इस अपनिश्मेंट, मेरे घर में टीवी नहीं है, I never watch TV, सिरफ इस बात से बचने के लिए कि मैं नहीं देखना चाता एक स्क्रीन को, अब अगर आप देखोगे, थोड़ा ध्यान दोगे, तो, बहुत सालों से लोग बोलते आ रहे हैं, के गुरूजी कुछ online class शुरू करो, online ठिकाओ, मेरे को सिरफ यही पसंद नही लेकिन अब finally इसको शुरू किया, तो मुझे भी आपके practice के experiences जानके बहुत एक positive energy मुझे भी दिखाई दे रही है, मुझे दिख रही है, तो हम बहुत अच्छे से काम करेंगे इस पे, और मुझे लगता है सबसे बात्चीत हो गई है, अगर किसी से बात नहीं हुई है, तो ओम से भी बात हो गई, हाँ जी चलिए, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, ओम नमस्षिवाए, प्रणाम